काजल जी हैं हमारे साथ में काजल जी को मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो कुछ बोले काजल जी ने वो बहुत अच्छी वक्ता है यहां पर भी सब जानते ही होंगे इन्स्टाग्राम में इन्होंने धूम मचा रखी है और इस प्रकार के हिपोक्रेसीज पे उन्होंने बहुत उनके एक से एक उजस्वी वक्तवे हैं और उसको छोड़कर इस विशय पे लड़कियों को अवेकन करना लव जिहाद के विक्टिम्स को रेस्क्यू करना इन सब का इस सर्व प्रतम तो इतने प्यारे और सुंदर से वक्तवय के लिए संजी भाई आपका बहुत बहुत आभार और स्वाती जी धन्यवाद आपको कि आपने मुद्धे को होस्टिया और इस मुद्धे के साथ आप आए और बहुत जरूर यह देखो मैंने अभी किसी को सुना कि कोई ये बोल रहा था कि इसको इतना जादा Importance क्यूं देना कही थक मुझे भी ऐसा लगता है कि Importance नहीं देना चाहिए पर कितना ये जायज है कि अगर हम लोग importance नहीं देते तो तनीश्क वाला वो ad jewelry का हटता हमने importance दी और boycott भी किये और बवंदर भी मचाया और rebel भी किया तब जाके वो हटा तो वही बवंदर वही rebel करना है ताकि ये वाला जो ad है मान्यवर का वो हटे और क्योंकि मैं पंडितों के family की हूँ तो मैं अपने आपको ज्यानी नहीं कहती हूँ क्योंकि मैं पंडितनी हूँ मेरे परिवार में है तो मैं जानती हूँ कि कन्यादान का मतलब क्या होता है और ये जो कन्या मान का concept लेकर मान्यवर आया है तो मैं ये मान्यवर को ये बताऊंगी कि कन्या का मान जितना सनातन धर्म में होता है उतना तो कहीं नहीं होता मातर हमारा धर्म ऐसा है कि जिसमें जब शादी होती है तो पहले वर आता है फिर वदू आता है और जो मंत्रों उपचार होते हैं उसमें उनको लक्षमी नारायन क समझ कर उनको दर्जा दे के उनको उस पाट पे बिठाया जाता है और फिर नारायन समझ के उनकी पूजा की जाती है और जो वधू का पिता है वो वर का यानि उसको नारायन की तरफ बिठा कर उसकी पूजा करता है उसके पैर्द होता है और उसके बाद जैसे ही कन्या आती है तो कन्या का मान होता है कन्या को बिठाया जाता है और वो पिता ये जिस पिता के लिए कन्या कह रही है ना कि मेरा दान कर रहा है मैं तो चिडिया थी अब ये वो तो जब वो पिता पैर्द होता है उस कन्या दान की परंपरा में और पैर धोके उसका साफ करता है पैर तो इससे बड़ा क्या मान होता है किसी कर्णिया का और सनातन धर्म संस्कृती में हमारे वेद पुरान में लिखाए कि सिर्फ दो ही चीजों को इंसान के साथ जाती है या जिस पर उनको जो हमारे भगवान है उनको उस पर जगे देते है या वही मौत के बाद उनके साथ जाता है वो पहली चीज है कि अगनी यग्य में किया हुआ जो हम लोग यग्य कुंड होता है उसमें जो हम आहुती देते है वो और दूसरा दान तो किसी भी तरह का दान और कोई भी अगनी को दी हुई आहुती ये दो ही ची जो कन्या दान है, it's not about कि actually ये जिस दान के concept को इन्हों ने गलत बताया, अगर हम किसी को एक पता पिता, हम जानवर तो है नहीं कि भई बस कहीं से भी उठा लो और कैसे भी भेज़ दो, हमारे में बिल्कुल परामपरागत तरीके से उसको लक्षमी के रूप में बिठा के अचले 21 पुर्वज और लड़की के आने वाले जो 10 भावी पीड़ी होगी, मतलब 10 आगे आने वाली पीड़ी होगी, उनको इसका वो लाभ मिले, इसलिए ये पूरा रीचुवल्स कन्यादान का निभाया जाता है, और इस रीचुवल्स के अंदर का जो लड़की की पुर चानी 21 पीड़ी है, जो कि उसके पुराने 21 पीड़ी के पुर्वज है, वो इसमें आशिरवात देते हैं और ये आशिरवात देते हैं कि लड़की की आने वाली जो 10 पीड़ी है, वो जिस एक गोत्र से दूसरे गोत्र में जारी है, क्योंकि हमारे में एक गोत्र में हम पर आता है उसको हमारे सनातन धर्म संस्कृती में भीक नहीं कहते उसे दान कहा जाता है और दान पर एक बहुत बड़ा मतलब कॉंसेप्ट हमारे संस्कृती में लिखा हुआ है तो वो धूम धाम से पूरे इज़त के साथ में हमारे घर में आते है और हमेशा देखना सनातन ध अपने गोत्र की बेटी को अगनी के सामने साक्षी मान के क्योंकि उस वक्त एक अगनी ऐसा देवता होता है जो साक्षात हाजिर होता है तो उसको उसकी परिक्रमा करकर अगनी को साक्षी मान कर रीचुल्स निभाकर लड़के के गोत्र में उसको सौपते है और सौपते है ये उपने हिसाब से अपने हमारा जो भी यहां के जो हमारे फैमिली की ट्रेडिशन थे वो निभाती थी लेकिन अब इन सारे रिचुल्स के साथ अब वो आपमे आ रही है और आप में आने के बाद जो आने वाली दस पीड़ी हो गी जो पिछली 21 थी वो और आने वाली जो 10 पीड़ी है उसका जो भी वो रहेगा वो हमारी बेटी के थूरू शुरू होगा क्योंकि वो जाने के बाद एक नई जनरेशन पैदा करेगी उस परिवार की ऐसा नहीं है करीना की तरह की कबूले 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 बोलकर तैमूर और जां दे रहा हूँ या बाप ये कह साथ जता है इसलिए हम कैते हम गुप्त दान दिया करो जितना हो सके हमें अग्यारज को ऐसे जो भी हमारे दिन आते है भगवान के उस दिन हम लोग दान करते हैं तो ये सारे रिटेल्च ए जो समझना चाहिए लेकिन ये जो نाजायस ताकि नाजायज उलाद थी वो अलग बात है कि उसके पिता ने बाद में उसको अपना नाम दिया तो नाजायज उलादों को तो पता ही नहीं कि जायज क्या होता है और जायज में कैसे रिचुल्स निभाए जाते है इसको ये भी नहीं पता कि इसका बाप जो है अपनी बेट के साथ शादी करी अनस करके उसका पती है मौलाना बोल रही थी मुझे बेहन बेहन कहरा था मौलाना क्या पता था यह मेरी से शादी हो जाएगी सना जो बिग बॉस में आई थी तो वो सना शेक ऐसा बोल रही थी तो हम लोगों में तो बेहन बोलते है तो बेहन से शादी नही करते हैं लेकिन ये क्योंकि बॉलिवूड की परंपरा है कि हमें सिखा रहे हैं जबकि हमारे में तो महिला को सबसे आगे लिखा है कभी भी राम सिता नहीं बोलते हैं कभी भी नारायन लक्ष्मी नारायन बोलते हैं कभी भी शंकर गौरी नहीं बोलते हैं गौरी शंकर बोलत ये जिसको दान का नाम देके महान बताया गया है और सनातन संस्कृती में सबसे बड़ा दान है अभी लेकिन इनको क्या है बॉलिवूड वालों का तीन चीज़ पे चलता है पहला ड्रग्स दूसरा पॉन और तीसरा डाक वेब इसलिए तो करीना खान जो है वो ये कहती है कि म देखो हमारी पिच्चर किसने बोला अब जानते हैं संजीव जी के इतना बड़ा स्टेटमेंट करीना कपूर जब देती है इसका मतलब क्या है कि इनको पैसो है तो इनको आई रहे बारत से ये तो सिफ मुखोटा है हिंदू धर्म को बदनाम करने का इनने पता है हमारी फि जिस तैमूर ने 18 साल के स्टूडेंट ने 18 या 28 बच्चों को मार दिया बं फोड़के उसी स्कूल में वो बच्चा पढ़ता था उन बच्चों के साथ वो आतंकवादी तैमूर पढ़ता था तब ये नहीं बोलेंगे तैमूर लेकिन अगर किसी राम ने किसी तब्रेस को दो चाटे मार दी होंगे उनितों के ये देखो इनके राम प्रभूश्री राम ने दो चाटे मारे ऐसे करके हमारे भगवान को ये लोग डिफेम करते हैं ये अईसी जो ये जो सीरियल ये मतलब वेब सीरीज बनाते हैं जिसमें ये शीव जी और राम जी को लेकर मौक करते उनको अयोध्या मंदिर में समर्पन निदी जब हम सब खटी कर रहे थे तब ये बनाता है और ये कहता है जिसान आयूप के आरे शेव बनके के अरे आज कल तो तुमारे बड़े चर्चे तुम तो ट्रेंडिंग में हो ऐसे मजाग कर लेते हैं लेकिन इनको कभी आपने देख इनके अभी बिहार में एक semi government college है उसमें लड़कियों को जिसमें सारी muslim लड़किया पड़ती है अलप संक्यों को की है उसमें उसकी warden ने का के सबको compulsory बुर्खा और हिजाब पहनना पड़ेगा उन्ही muslim लड़कियों ने इस पे वो करा है आंदोलन करा अब इस पे ये सा अगय सारे डिफेंड करें बॉलीवुड से कोई नहीं आया शबाना आजनी नहीं आई जावेद अक्तर नहीं आया और हमें कहते है कि तुम भी तो ओड़ते हो सिर्पे तो हमारे हिंदू के कोई भी मंदीर में या कोई भी हमारे पाठ्षाला होती है गुरुकुल होता है य और कॉलेज उनिवसिटी तो दूर की बात वहां तो हमारी लड़किया बकाइदा जीम्स और शॉर्ट स्कैन के जाती हो और हमें कोई दिक्कत भी नहीं क्योंकि हम जैन्यूनली बहुत लिब्रल है हम जैन्यूनली बहुत प्रोग्रसिव है लेकिन बार बार हमारे परंपरा उपे आघात करना ये कता ही सहन नहीं किया जाएगा और इस पे तो जितना ये हमें दबाएंगे उतनी बड़ी बड़ी बगावत होगी और फिर चाहे लड़ना किसी से भी पड़े इसलिए बगावत तो करनी है इसलिए हम लोग ये दिक कन्वर्जन करके मूवी भी लेकर जो लव जिहाद पर आधारी थे और इन लोगों की कांड के काले चिट्थे हमने खोल के रख दिये हैं हमने ये सोच के फिल्म नहीं बनाई कि हम भी चाहते तो कमानी के लिए फिल्म बनाते अपने ही लोग बॉइकोट के ट्रेंड करते और अपने लोग कहते ऐसी फिल्म करते हैं और कौन इस फिल्म को उस लेवल तक ले जाता है क्योंकि हम तो फिर भी कोशिश कर लेंगे लिकिन जो दो च्यार लोग डारेक्टर प्रोडूशर भविशे में सोच रहे होंगे न ऐसे मुद्धों पे या इन मुल्लों की और इन कम्यूनिस्ट इस्लामिस्ट की र चाक्तन मिसाल थी उसको ये कुटिया का नाम देते हैं और हम बैठे बैठे मतलब कुछ नहीं करते तो हम जब तक वो ट्रेंड नहीं चलाएंगे ना कुटिया हैश्टेग कुटिया अनुशका शर्मा या हैश्टेग कुटिया शबाना आजमी ऐसे रखो कुटिया के नाम दरते क्यों हो खुलके क्यों नहीं बोलते हो फिर आ जाते है विक्टिम कार्ड खेलने विमेन कार्ड खेलने और ये सारी बिग बिंदी गैंग आ जाएगी अपना-पना मंजीरा बजाने के लिए लेकिन ये तब नहीं बोलेगी कि जब वहाँ पे बिहार में कोई हम तो फिर बिहार में कैसे आप एक government organization में हिजाप compulsory कर रहे हो बुर्खा compulsory कर रहे हो और ज्यान पेलते है हम हिंदूों को आकर तो बढ़ास तो मेरी भी उतनी है आलिया भट जैसे तो बेवकूफ लोगों को पता ही नहीं प्रसीडन्ट और प्राइम मिनिस्टर के बीच का मत पॉन्ट में फसकर दो मेने बाद बेल पे छुटके आया इनके मुह में इतना दही जमा हुआ है वो सोनू सुद 19 करोड में से एक करोड खर्च करता है 18 करोड खुद के जेब में डालता है फिर भी वो मसाया कहा जाता है और यहां पे राश्ट्रियो स्वेम सेवक के जारे घर घर जाके निदी खटा करके ट्रेनों में जाकर लोगों को खाना पहुचा रहे थे लाशे जला रहे थे मतलब अगनी संसकार लाशों का कर रहे थे इतनी दवाईयाओं के लिए दोड रहे थे पर RSS वालों को इनको आतंकवादी दिखते RSS वाले तो यह हिपोक्र इनको 100 ंशवालो और इनको तब तक मारो जब तक इनकी अकल ठिकाने ना जाए क्योंकि रॉलर फिल्म तो फिल्म ने ही है, इनको पता ही है कि वो तो हमें मिलने हमारा तो फिल्म नहीं भी चलेगी, तो भी पैसा तो बाहर से आ रहा है उर्दू हुड जिसे हम कहते यई पर उसको समझना नहीं है कि बार-बार उसके अस्तित्व पे वार हो रहा है यह कम्यूनिस जो इतना जॉप का बात करते एक्वैलिटी की बात करते पूर और अमीर गरीब की बात करते इनको पूछो के कैरला मैंसे परसो पेपसी वालों ने अपना वहां से प्लांट हटा दिय पेपसी को वाले ने और वो प्लांट इन्होंने शिफ्ट करा यूपी में और 814 करोड रुपे और लगा है यह 30 एकर में फैला हुआ प्लांट था वो इतने फैड़ अप हो गए थे इन कम्यूनिस से कैरला में कि इनको वहां से अपना प्लांट उठाना पड़ा क्यों यह अब जॉब पे बात नहीं करते क्यों यह एक जना जो है ट्रेंड चला रहा था मोदी जी के जनम दीवस के दिन की बेरोजगार दीवस अब वो केरला में कितने लेबर बेरोजगार हो गए अब क्यों ने ट्रेंड चलाते हो कि क्यो पैपसी को को वहां से जाना पड़ा क्यो